हमारे YouTube channel GodlywoodStudio को सब्सक्राइब करें और साथ ही हर नए वीडियो के अपडेट के लिए।
अपने परवान पर है और आज तो संवत्सरी पर्व के निमित्त हम सभी सबसे महान प्रक्रिया, सबसे बड़ा तप, सबसे बड़ा धर्म क्षमादान और क्षमा याचना, इसके तहत सुंदर सुंदर विचारों को मन में भर के चल रहे हैं। क्योंकि जैन धर्म ही है जिसमें ये सुंदर प्रावधान है कि वर्ष में एक बार हम जब बड़ा प्रतिक्रमण करते हैं और समस्त वर्ष भर की मन के ऊपर जमी हुई कर्मों की धूल को, स्वभाव की धूल को साफ करते हैं और साथ ही साथ अपने मन को नए वर्ष के लिए नए विचारों से, नए उत्साह के साथ भर देते हैं। आज का दिन ये मन को निर्झर करने का, स्वच्छ करने का सुंदर दिन है। आइए हम कुछ अच्छी विधि के साथ मन को ले चले, क्योंकि केवल शब्दों में तो क्षमापना हम सभी करेंगे, मिच्छामि दुक्कड़म करेंगे, परंतु मन के भावों से प्रत्येक बात जो वर्ष भर मेरे साथ हुई, घटनाएं हुई, आज का दिन है उसे मन की इन मेमोरीज के अंदर से डिलीट करने का। क्योंकि अगर हमने पूर्व की ऐसी बातों को जिसने मन में कहीं ना कहीं कुछ खटास लाई, कुछ कड़वाहट लाई, कुछ दिल को दुखाया, कुछ मेरे द्वारा किसी और को कष्ट पहुंचा, इन सारी बातों को अगर हम भुला नहीं दे पाते, क्षमा नहीं कर पाते हैं, तो यही बोझ लेकर हम फिर अगले वर्ष में चलते हैं और ऐसे अनेक वर्षों का बोझ जब बढ़ता ही जाता है तो जीवन पथ का यात्री कैसे आगे बढ़ पाएगा? वो साधना के उच्चतम शिखरों को कैसे छू पाएगा? तो आइए क्षमापना के पावन पर्व का आनंद लें। आज के दिन जाने अजाने मन वाचा कर्म से किसी भी जीव मात्र का, मनुष्य मात्र का, अपना या अपने पड़ोसियों का या किसी का भी कोई भी प्रकार का कष्ट का भाव मैंने किया, किसी को नाराज किया, किसी को मन से या वचन से हिंसक भाव रख हानि पहुंचाई, कोई कठोर शब्द से किसी को हमने रुलाया, किसी ने मेरे द्वारा ऐसी कोई कर्म की विधि देखी जिससे कि उनके जीवन में अवरोध उत्पन्न हुआ, आज का दिन है उन सभी महान आत्माओं से, उन प्राणी मात्र से सच्चे दिल से क्षमा मांगे। मैं आत्मा आप सभी से सच्चे दिल से क्षमा मांगता हूँ, ऐसा भाव रखे। साथ ही साथ जो अपने अनन्य नज़दीक के मित्र, रिश्तेदार, पड़ोसी आदि है, जरूर उनके साथ तो वर्ष भर में अनेक बातें हो जाती है, आज उनसे मिलें। जो नहीं बोल रहा है, जो नाराज है, चलो उनके घर जाएं, उनके साथ मुलाकात करें। नहीं बात कर रहे हैं आज से पुनः बात करना शुरू करें। उन्हें कहें कि आपने जो कुछ भी मेरे लिए किया उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, और मेरे द्वारा आपको जो कुछ भी कष्ट पहुँचा है उसके लिए आज मैं आपसे सच्चे दिल से क्षमा चाहता हूँ। कभी-कभी हम सोचते हैं कि कैसे भूल जाएं, किसी ने मेरा धन ले लिया। अरे धन तो ले लिया, पर विचार कीजिए, धन तो हाथ का मैल है, आज गया कल आ जाएगा, परंतु व्यक्ति का प्रेम और संबंध वो तो कितना उपयोगी है। आत्मा की यात्रा कई जन्मों की है, हो सकता है किसी अन्य जन्म में पूर्व में मैंने भी उनका कुछ न कुछ जाने अनजाने ले लिया होगा। आज अगर उनके पास चला गया, कोई बात नहीं, मेरी तकदीर, मेरा किस्मत, उस पर मुझे भरोसा है।
और इसलिए वो धन तो मुझे पुनः मिल जाएगा, परंतु मेरे दिल से अगर मैंने क्षमा की तो मेरा दिल निर्मल हो जाएगा, ये मन प्रभु साधना में लग जाएगा और उनकी भी दुआएं प्राप्त करेगा। कभी कोई कहता है किसी ने मुझे शारीरिक कष्ट दिया, कोई बात नहीं, शरीर भी तो अनेक प्रकार की भोगना भोगता है और शारीरिक कष्ट के द्वारा मेरी वो भोगना, कोई मेरा कर्म पूरा हो गया, कोई हिसाब था जो पूरा हो गया, लेकिन आज मुझे उससे भी अपने आप को निर्मल करना है। कोई कहता है उन्होंने मेरी खुशी छीन ली, अरे कोई आपकी खुशी नहीं छीन सकता है। आपकी खुशी की चाबी तो आपके ही हाथ में है। आप जब चाहें तब आप खुश रह सकते हैं, क्योंकि खुशी तो प्रभु का वरदान है। जरा खोजिए, आपके अंतःकरण को निर्मल करके देखिए कितना कुछ आपके अंदर प्रभु ने भरा है। आप तो स्वयं एक चेतना हो, आप तो स्वयं एक शांति और खुशी का अवतार हो। आप जब चाहेंगे समस्त संसार को खुशनुमा बना सकेंगे। इसलिए कोई बात नहीं, किसी पल मेरी खुशी किसी बात के कारण चली गई थी, लेकिन आज तो मैं ठीक हूँ ना, तो उन पलों के लिए उन व्यक्तियों को माफ कर दें। साथ ही साथ अगर किसी के भी कारण मेरे मन में कोई उदासी आई, कुछ मेरे मन के अंदर अपमान का भाव आया, इसका कारण वो व्यक्ति नहीं। अपमान का भाव आता ही तब है जब मैं अभिमान में होता हूँ। हम आत्मा जो कि इस देह को बदलते रहते हैं, जब मैं देह के भान में रहती हूँ तब मैं समझती हूँ कि मैं सुंदर हूँ, मैं धनवान हूँ, मैं क्वालिफाइड हूँ, मैं अधिक अनुभवी हूँ और मैं ऊंचे पद पर आसीन हूँ। और जब उस अनुसार मुझे कोई मान, रिस्पेक्ट नहीं देता है तो मुझे अपमान फील होता है। वास्तव में अपमान ये मेरे अभिमान के कारण ही मुझे फील होता है। अगर किसी ने मुझे नहीं समझा, अगर किसी ने मुझे नहीं पहचाना, अगर किसी ने मुझे पर्याप्त मान सम्मान नहीं दिया, तो क्या मेरा गुण समाप्त हो गया? मैं तो जो हूँ वो हूँ ही। जैसे सूरज को बादल कभी ढक नहीं सकते हैं, हाँ कुछ पलों के लिए अंधेरा हो जाता है, परंतु सूर्य तो कभी अंधेरे में नहीं जाता। वैसे ही अपने आप पे विश्वास रखें, आज अगर किसी ने मुझे मान न भी दिया, पर मेरे गुणों का प्रकाश मेरे कर्मों के द्वारा फैलेगा तो एक दिन उसे भी ये एहसास होगा मुझे किस व्यक्ति को कैसे व्यवहार में रखना है। तो वो जो महसूसता है वो आपका परिवर्तन उनके अंदर लाएगा। वैसे भी कहते हैं जो वृक्ष फलदार होता है वो झुकता है, क्योंकि तभी वो सभी के लिए उपलब्ध भी होता है। किसी ने कहा भी है, बड़े भये तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। हमें गुणवान बनकर अहंकारी नहीं बनना चाहिए, नहीं तो न हम किसी के लाभ के काम आते हैं और न ही हमारे द्वारा किसी को कोई फल मिलता है। हमें तो सदा अपने गुणों का भी दान करना है। वैसे भी सर्वोच्च गुण तो नम्रता है। जो झुकता है वही सबका प्रिय बनता है। ये भी कहा जाता है झुकता वही है जिसमें जान होती है, अकड़े रहना तो मुर्दे की पहचान होती है। तो हम थोड़ा सा झुक जाएं, क्षमा कर दें और साथ ही साथ उन सभी के लिए अपने तरफ से जब मैंने किसी को अपमानित किया, किसी का कोई नुकसान किया, किसी की कभी हंसी उड़ाई, कभी किसी की निंदा की, तो किसी के पीठ के पीछे उसकी ग्लानि की, याद करें आज का दिन। वर्ष भर में न जाने कब कब मेरे द्वारा भी इस तरह के छोटे मोटे अपराध होते रहते हैं। आज का दिन है अपने को उन अपराध भाव से मुक्त करना। उन सभी व्यक्तियों से हम हाथ जोड़कर सच्चे दिल से क्षमा याचना करें। हे आत्माओं, आप सबको मैंने जाने अनजाने कोई भी दुख दिया तो मुझे क्षमा कर दें। मैं इस अपराध भाव से अपने आप को मुक्त करना चाहता हूँ। भाइयों एवं बहनों, धर्म की साधना के दिन चल रहे हैं। धर्म कहता है निर्मल झरने जैसे बनिए, उस तालाब जैसे न बनिए जो कहीं रुक जाता है और गंदा हो जाता है, मैला हो जाता है और किसी के काम नहीं आता। बहते रहिए, ये जीवन है, चल रहा है, आगे बढ़िए। प्रतिदिन कुछ पलों के लिए अपनी अंतरात्मा की जांच कीजिए।
रोज की भूलों को रोज ही अपने मन से समाप्त कीजिए। अपने जीवन को स्वच्छ दर्पण जैसा बना दीजिए। यही तो आज के Kshama panah parv की विशेष धारणा होगी। हम भी आप सभी से मिच्छामि दुक्कड़म कहते हैं, जाने अनजाने हमसे भी आपको कोई कष्ट पहुंचा हो तो क्षमा कर दें। समस्त मानव जीवन को आज के दिन ये कितना सुंदर जैन धर्म से संदेश मिलता है। काश सभी अपने जीवन में इस धारणा को अपनाएं। तो फिर से आप सभी को इस संवत्सरी पर्व की, महापर्युषण पर्व की और धर्म लाभ की हम बहुत बहुत शुभकामना देते हैं। इन दिनों में आप जो भी साधनाएं करें वो वर्ष भर करें, जीवन में आदत डाल दें, वृत्ति से ऐसी भावनाएं सतत करें जिससे आज के जगत में फैली हुई नकारात्मकता समाप्त हो, मानवता के अंदर शुद्धता आए, प्राणी मात्र निर्भय होके विचरण कर सके। आज का ये जो तमो प्रधान समय है, इसमें ज्ञान की, ध्यान की ऐसी ज्योत जलाएं, हर घर में उजाला हो जाए, हर मन में ऐसी निर्मल प्रेम की गंगा बहती रहे और हम सभी उसमें नहाते और अपने जीवन को पावन करते चले। महावीर स्वामी जी के पावन उपदेशों से जो हमने सीखा है वो हमारे जीवन में, दृष्टि में, वृत्ति में, कर्म में दिखाई दे। तो पुनः आप सबको नव संवत्सरी पर्व की शुभकामनाएं। Omshanti.
हर नए वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।